आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर Electrostatic Potential and Capacitance, जो आपका चैप्टर नंबर 2 है, उसके Objective हो चुके पहले। इनके Short Answer Question की बात करने वाले हैं जो 2 Marks के नॉर्मली पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी 2009 से लेकर 2024 तक की। तो सबसे पहले 2024 के क्वेश्चन, मतलब इस साल का क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the increase in energy. Increase energy का मतलब U2 minus U1, मतलब सिंपल सा del U of a condenser of capacity 6 microfarad. Capacity कितनी दी गई है, 6 माइक्रोफैराड, मतलब 6 इंटू टेन पे power minus six farad. Okay, on charging potential difference, potential difference कहां से कहां, 10 वोल्ट टू 20 वोल्ट। तो V1 की बात करते तो V1 कितना हो जाता, 10 वोल्ट, और V2 की बात करते तो वो कितना हो जाता, 20 वोल्ट। और हम लोग को पता है एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर, क्योंकि अपने को यहाँ सी पता है और वी पता है। ओके, तो हम यदि U1 लिखते, क्योंकि हमको डेल यू निकाला मतलब U2 minus U1, तो U1 लिखते तो क्या लिखते, हाफ सी वी वन का स्क्वायर, और U2 लिखते तो क्या लिखते, हाफ सी वी टू का स्क्वायर। इन्हीं दोनों का डिफरेंस <clears throat> निकाल देना अपने को। चलिए निकालते हैं। Del U is equals to U two minus U one. U two का मतलब हाफ सी वी टू का square minus half C V one का स्क्वायर, क्योंकि यू वन है यू टू है, जो कॉमन है दोनों में से कॉमन ले लेते हैं। हाफ सी कॉमन है तो क्या अपने को मिलेगा, यहां से मिलेगा we to का स्क्वायर माइनस वी वन का स्क्वायर। अब यहां से हाफ का half into C, V two कितना दिया है, we to दिया है 20 वोल्ट, तो 20 का स्क्वायर। अब वी वन कितना दिया है, 10 वोल्ट, तो 10 का स्क्वायर लिख सकते हैं। चलिए तो लिख सकते हैं, तो आगे बात करते हैं। तो इसको यदि हम लिखते हैं तो one by two into C, ये हो जाता 400 माइनस 100, ये हो जाता वन बाई टू। अब यहाँ सी की वैल्यू पुट कर देते हैं। सी की वैल्यू कितने है, सिक्स इंटू टेन पे power minus six, six into ten पे पावर माइनस सिक्स। अब फोर हंड्रेड माइनस वन हंड्रेड कितना, 300। तो इसको काटा जाए 3, इसको लिख सकते हैं कितना, नाइन हंड्रेड इंटू टेन पे पावर माइनस सिक्स। ठीक है, इसको और लिखना चाहते हो तो क्या लिखते हैं, नाइन इंटू टेन पे पावर कितना हो जाता, माइनस फोर, और एनर्जी है तो इसका यूनिट क्या होगा, जूल। ठीक है, तो सिंपल सा एनर्जी डिफरेंस निकालना था तो निकाल दिए, तो आंसर क्या हो जाता है नाइन इंटू टेन पे power minus four joule. Change energy की बात करें, एनर्जी की बात करें, दोनों का यूनिट क्या होगा, सेम ही रहेगा, जूल ही रहेगा। तो उम्मीद करती है क्वेश्चन समझ में आया। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं, क्या रहा है, on what two factor does the capacity of a condenser depend, ये 2023 में पूछा था। और same question give two factor which affect capacity of a condenser, मतलब दो हज़ार, 2014 में 1 मार्क्स से पूछा था। तो कैपेसिटी का पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात करें तो सी इक्वल्स टू क्या होता है, epsilon naught A upon D, और यदि डाइलेक्ट्रिक के बीच में रखा हुआ तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के। ठीक है, तो यहां से क्या पता चला अपना, सबसे पहले ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ए के, तो मतलब एरिया बढ़ेगा तो कैपेसिटी भी बढ़ेगी। दूसरा डी, डी क्या होता है, जैसे ये अपना पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है तो इसका और इसका ये एरिया दोनों के बीच का सेपरेशन डी, और अंदर किस डाइलेक्ट्रिक को आपने डाला है उसके लिए के। तो एरिया के साथ कह सकते हैं सबसे पहले surface area of a condenser, condenser plate, ये जो कंडेंसर का प्लेट है या कैपेसिटर का जो प्लेट है जिसके ऊपर ए पे कह सकते हैं प्लस क्यू चार्ज होता है, एक पे माइनस क्यू चार्ज होता है, इसके एरिया पे डिपेंड करेगा। कह सकते हैं सिंपल से एरिया पे, और एरिया का क्या होगा, सी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, तो लिख सकते हैं कैपेसिटी जो होगी एरिया ऑफ द प्लेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। नेक्स्ट क्या रहा है, distance between the two plates of a condenser, दोनों प्लेट के बीच का डिस्टेंस क्या है, स्मॉल डी। अब इसके सी क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो कह सकते हैं यदि डी बढ़ा, दोनों के प्लेट के डिस्टेंस बढ़ा, तो कैपेसिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। तो कह सकते हैं सिंपल सा कैपेसिटी जो होगी वो inversely proportional one by distance between the plate, one by लिखा मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ओके, नेक्स्ट कह सकते हैं डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के, इसके साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो डिपेंड नेक्स्ट किसके ऊपर करता है, dielectric constant of the medium, और इसके क्या है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब डाइलेक्ट्रिक की वैल्यू बढ़ाओगे आप तो आपकी कैपेसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। आपसे दो पूछा था, यहाँ तीन है, आप दो ही लिखिए। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं फॉर्मूला याद रख, यदि ये फॉर्मूला याद है तो आप तीनों लाइन आराम से लिख सकते हैं, कोई इशू वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्या रहा है, write the definition of electric potential. देखिए Electric Potential और दूसरा टर्म होता है पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब होता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आपको यदि किसी चार्ज को लेके जाते हो तो जो आपको वर्क करना पड़ेगा वही पोटेंशियल डिफरेंस कहलाता है। अब वही दूसरा जो पहला जो पॉइंट जहां से लेके आना है वो पॉइंट यदि इनफाइनाइट पे हो, ठीक है, वो पॉइंट कहाँ हो, इनफाइनाइट पर, मतलब यह है कि इनफाइनाइट से किसी पॉइंट चार्ज को या किसी टेस्ट चार्ज को आप किसी पॉइंट पे लेके आते हैं अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स। इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही आपको लाना है और इलेक्ट्रिक फोर्स के अगेंस्ट लाना है। जैसे मान लो ये अपने पास एक कोई चार्ज है, प्लस क्यू। एक चार्ज कहाँ है, इनफाइनाइट पे है। यहां से आप लेके यदि आप इस पॉइंट पे आते हो, इसका मतलब क्या है, इसके इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये आपको जस्ट इसके अपोजिट डायरेक्शन में ले लाना है, तो कह सकते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का जिस डायरेक्शन होगा, ई का डायरेक्शन होगा, फोर्स का भी क्या होगा, सेम डायरेक्शन है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपको लेके जाना है। तो कह सकते हैं Electric potential at a point is defined as the amount of work done, amount of work done in moving a unit positive charge from infinite to that point, जिस पॉइंट पे आपको लेके आना है, that point against the electric force, electric force के अगेंस्ट, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, या कह सकते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड में यदि एक इनफाइनाइट से किसी चार्ज को किसी पॉइंट पर लेके आने के लिए जो हमको वर्क करना पड़ेगा, वही हमारा क्या कहलाएगा, Electric Potential. और वही एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लेके जाते हैं उसको कहते हैं Electric Potential डिफरेंस। तो सिंपल सा क्या होता है, Electric Potential V equals to work upon charge, W upon Q naught. ये तो आपको Electric Potential का डेफिनेशन हो गया, फॉर्मूला हो गया, ये मिनिमम लिखना है। साथ में आप इसके यूनिट को, स्केलर है या वेक्टर है, डायमेंशन क्या है, ये भी लिख देते हो तो अच्छी बात है। और ऐसे भी इसका यूनिट डायमेंशन और वेक्टर है, स्केलर है, ये सब चीजें आपको Objective में तो पूछता ही पूछता है। तो सबसे पहले ये क्या होता है, Electric Potential या Electric Potential डिफरेंस वो होता है स्केलर क्वांटिटी। Electric Potential बोलो, Electric Potential डिफरेंस बोलो, ये क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी। नेक्स्ट इसका यूनिट क्या होता है, वोल्ट। और दूसरा यदि हम बात करते हैं, यहाँ पे देखिए तीन तीन यूनिट लिखा गया है, तो वर्क अपॉन चार्ज होता है, V इक्वल्स टू क्या होता है, वर्क बाय चार्ज। वर्क का होता है जूल और चार्ज का होता है कुलम, तो कह सकते हैं जूल पर कुलम, ठीक है। तीसरे की बात करें तो जूल का मतलब क्या, न्यूटन मीटर, और कुलम का कुलम, तो न्यूटन मीटर पर कुलम। जूल क्या होता है, force into displacement, work equals to force into displacement, तो न्यूटन मीटर पर कुलम लिखा जा सकता है। अब इसके डायमेंशन की बात करें तो आप वो भी आप लिख सकते हो। न्यूटन के लिए डायमेंशन क्या होता है, M L T minus two, metre के लिए एल, और कुलम के लिए अपना होता है ए टी या I T. इसको आप सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, M L two T minus three A minus one, M L two T minus three A minus one. Okay, तो आपको ध्यान में रखना है, कभी भी यूनिट डायमेंशन को याद करने की गलती ना करें। जैसे ये वोल्ट हो गया, ये सब याद रहना चाहिए कि एक लाइन का जो अपना है। अब आप बैठ के इसको याद करोगे नहीं, जूल पर कुलम या न्यूटन मीटर पर कुलम, इसको याद करने की क्या जरूरत है। फार्मूला याद रखना मजबूरी है। यदि फार्मूला याद है तो आप ये दोनों यूनिट तो ऐसे ही लिख सकते हैं और डायमेंशन तो आराम से निकाल सकते हैं। तो फार्मूला को एकदम अच्छे से याद रखिए।
और दूसरा चीज याद रखना है कि एट इनफाइनाइट Electric Potential क्या होता है, जीरो। इनफाइनाइट पे Electric Potential जीरो होता है, ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना। ये यहाँ लिखो नहीं लिखो कोई इशू नहीं है, लेकिन कम से कम याद रहना चाहिए, ठीक है। मतलब एग्जाम में लिखने की बात है। अभी तो आप नोट करोगे तो पूरा का पूरा नोट करोगे, यूनिट कैसे आया, डायमेंशन कैसे आया, इनफाइनाइट पे Electric Potential कितना होता है, फॉर्मूला क्या होता है, स्केलर है या वेक्टर है। ओके, नेक्स्ट की बात करते हैं। कह रहा है what do you mean by the capacity of a conductor. Capacity का मतलब क्या है, ability to store a charge, ठीक है। चार्ज को स्टोर करने की जो एबिलिटी होती है किसी कंडक्टर के पास, उसी को क्या कहता है, अ, किसी कंडक्टर की कैपेसिटी कहा जा सकता है। कह सकते हैं Capacitance या capacity is the ability of a material object और device to store electric charge और एनर्जी ऑन इट। मतलब क्या है, ये एबिलिटी है किसकी, मटेरियल ऑब्जेक्ट की या कह सकते हैं डिवाइस की, किसको स्टोर करने की एबिलिटी है, इलेक्ट्रिक चार्ज या एनर्जी को स्टोर करने की एबिलिटी होती है। इसको यदि हम दूसरा डेफिनेशन दे तो क्या कहते हैं, सिंपल सा, it is the ratio of electric charge and potential difference. किसका, electric charge and potential difference. कह सकते हैं capacitance of a conductor is the ratio of charge given to it and the increase in potential. Charge upon potential, electric charge per unit potential. तो सिंपल सा C इक्वल्स टू क्या लिखते, Q अपॉन V। अब Capacitance का यूनिट फैराड रहता है, अभी जस्ट एक क्वेश्चन बनाए तो उसमें ही माइक्रोफैराड यूज किए थे, तो फैराड यूनिट होता है, Capacitance स्केलर क्वांटिटी होती है, याद रखना है। अब इसके यूनिट की बात करें, जैसे फैराड तो याद रखना है क्योंकि एक लाइन का है सिंपल सा। अब इसके यदि हम यूनिट की बात करें कूलम पर वोल्ट, तो चार्ज का यूनिट क्या होता है, कूलम, और पोटेंशियल डिफरेंस का वोल्ट, तो कूलम पर वोल्ट इसको हम लिख सकते थे। ओके, अब इसके डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन के लिए चलो हमको नहीं पता है वोल्ट का डायमेंशन क्या होता है। ओके, चार्ज का तो एटी सबको याद रहता है, वोल्ट का नहीं पता है, तो वोल्ट का फॉर्मूला तो पता है, V इक्वल्स टू क्या होता है, जस्ट पीछे पड़ा था W अपॉन Q। तो C बाई V को हम लिख सकते हैं C by W upon Q, तो C Q divided by C क्यों लिख रहे हैं उससे अच्छा, अच्छा अभी फिलहाल चार्ज ही लिखते हैं, तो ये अपना हो गया Q अपॉन V और ये हो गया Q, तो ये हो गया Q square divided by work, ठीक है। Q का होता है अपना 80 और इसका पावर क्या चढ़ जाएगा 2, और वर्क का अपने को पता है, मैक्सिमम लोग को याद रहता है M L two T minus two. अब इसको जो ही आप सॉल्व करोगे तो क्या लिख सकते हो, इसको सब ही सॉल्व करेंगे तो हम लोग लिख सकते हैं क्या इसको, M ऊपर आएगा तो m माइनस वन, L ऊपर आएगा तो L माइनस टू, T ऊपर है, ये प्लस ऊपर आएगा प्लस हो जाएगा, T पे पावर फोर और A पे A टू, ये हो जाएगा m minus one L minus two T four A two. समझ में आया? नहीं जो याद है उसका फॉर्मूला याद है, फॉर्मूला याद है तो पुट करेंगे। तो कभी भी यूनिट एंड डायमेंशन क्या फॉर्मूले की हेल्प से आप बनाना सीखो, क्योंकि याद रखना मेरे हिसाब से सही नहीं है। आप याद कर लेते हो अच्छी बात है, तो कमेंट करके बताइए कितने लोग याद कर पाते हैं यूनिट। चलो यूनिट तो याद कर लेंगे, डायमेंशन को कितने लोग याद कर पाते हैं। तो चलिए ये होगी कहानी किसकी, कैपेसिटी ऑफ ए कंडक्टर की, जो 2021 में पूछा था। नेक्स्ट बात करते हैं, what is the electrical energy of a capacitor of capacity C charge to potential V। ये पूछा है 2020 के अंदर कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी का आपको फॉर्मूला बताना है, जब उसे चार्ज कहाँ तक क्या आता है, उसे कैपेसिटी C है और पोटेंशियल डिफरेंस V पर चार्ज किया जाता है। तो मान लिया हमने if dQ with the charge transfer against the potential difference V then work done. यदि पोटेंशियल डिफरेंस V पे dQ चार्ज ट्रांसफर होता है, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस होगा तो ही चार्ज ट्रांसफर होने वाला है। आप लोग सुने होंगे कि चार्ज का आ, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ चार्ज, तो उसमें भी एकदम क्लियरली बताया गया होगा कि दो ऑब्जेक्ट जब सिमिलर होते हैं तो चार्ज आधा आधा बढ़ता है, ठीक है। यदि सिमिलर नहीं है तो जिसका पोटेंशियल हाई होगा वहां से चार्ज चलेगा कहां पे, लो पोटेंशियल के लिए, पॉजिटिव चार्ज के लिए, जबकि निगेटिव चार्ज के लिए लो से हाई की तरफ चलने वाला है। ओके, तो <clears throat> यदि हम dQ चार्ज को ट्रांसफर करते हैं अगेंस्ट द पोटेंशियल डिफरेंस भी, तो स्वाभाविक है कम चार्ज को ट्रांसफर कर रहे हो तो आपको क्या होगा, स्वाभाविक सी बात है वर्क भी कम करोगे। तो उस टाइम हम लोग लिख सकते हैं dW work equals to V dQ, क्योंकि अपने को पता है ना V इक्वल्स टू क्या होता है, W अपॉन Q। तो छोटा सा काम मतलब छोटा सा चार्ज गया तो छोटा काम होगा। अब V इक्वल्स टू क्या होता है, जस्ट अभी पढ़े थे C equals to Q by V पढ़े थे ना, तो यहां से V इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, Q अपॉन C लिखा जा सकता है। C equals to Q by V, तो V equals to Q by C, यहां रख दिए डी क्यू का डी क्यू रख दिए। अब वर्क इक्वल्स टू, अब इसको क्या करते हैं हम लोग इंटीग्रेट करते हैं, किसको, dW को यदि आप इंटीग्रेट करोगे तो क्या मिल जाएगा, टोटल वर्क। तो dW को इंटीग्रेट किए तो क्या मिल गया, जीरो से Q तक अपने को चार्ज लेके जाना है, Q by C D Q। अब Q by C में C आपका क्या है, कांस्टेंट है, वो बाहर आ जाएगा, और Q को आप इंटीग्रेट करोगे चलिए हम Q को इंटीग्रेट करते हैं, ऐसे ये हो जाएगा जीरो Q और वन बाई सी बाहर आ गया और यहाँ आ गया Q डी क्यू। और फॉर्मूला पढ़े होगे x पे पावर n का इंटीग्रेशन dx के लिए क्या होता है, x पे power n plus one divided by n plus one, पढ़े होंगे इंटीग्रेशन की कहानी। तो इसका भी हम लोग करते हैं तो क्या करते हैं, वन बाई सी ये अपना हो जाता है क्यू पे पावर वन ऑलरेडी पहले से one plus one divided by one plus one, और कहाँ से कहाँ तक, जीरो से क्यू। तो इसको हम लिख सकते हैं one by C Q square divided by two, zero to Q. यही लिखा गया one by C Q square by two zero to Q. अब सबसे पहले अपर लिमिट को पुट करते हैं, फिर लोअर लिमिट को। लोअर लिमिट तो जीरो है तो पुट करने का कोई मतलब नहीं है, तो अपर लिमिट को पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, क्यू स्मॉल क्यू जब capital Q, Q square by two C. तो ये अपना फॉर्मूला बन गया कौन सा, किसके लिए, अपना वर्क के लिए, एनर्जी के लिए, यही ना पूछ रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के लिए। तो Q square by two C पे भी रह जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। अब इसको हम लोग चाहते हैं अलग अलग फॉर्म में बनाना, तो सिंपल सा work done is stored as a potential energy, simple सा वर्क डन और एनर्जी के लिए क्या होता है, फॉर्मूला सेम। तो अब U equals to Q square by two C अपने को पता है, C equals to क्या होता है, C equals to Q by V, तो यहां से Q बराबर लिखते तो क्या लिखते हैं, Q बराबर C इंटू we, तो Q की को जब हमने क्या लिखा C इंटू we, इसका स्क्वायर कर दिया, नीचे जो C था वो तो था ही। अब यहाँ से क्या बनता है, C square V square by C, जिसे C स्क्वायर से C cut जाता तो यहाँ क्या मिलता, सी वी स्क्वायर। ओके, अब एक नया फॉर्मूला बन गया अपना हाफ सी वी स्क्वायर का। नेक्स्ट हमने हम क्या किया, इस सी के जगह पे वापस से हमने C equals to Q by V को पुट कर दिया, तो C equals to Q by V put करेंगे इंटू वी स्क्वायर का वी स्क्वायर, तो यहाँ से वी स्क्वायर के साथ ये we cut गया तो क्या बचेगा, हाफ क्यू इंटू we. तो यहाँ से अपने को तीन फॉर्मूले मिलते हैं, इसको ध्यान रखना है। Q square by two C, second मिलता है हाफ सी वी स्क्वायर और थर्ड मिलता है हाफ क्यू इंटू वी। जो सबसे ज्यादा यूज होगा वो होगा ये हाफ सी वी स्क्वायर का, बाकी का जैसा रिक्वायरमेंट होगा वैसा यूज होगा, लेकिन हाफ सी वी स्क्वायर सबसे ज्यादा यूज होने वाला बंदा है। तो उम्मीद करते हैं थोड़ा थोड़ा समझ में आया होगा। तो ये हो गया फिफ्थ नंबर। सिक्स्थ की बात करते हैं, establish the relation between electric field intensity and electric potential. Electric field intensity electric potential के बीच आपको रिलेशन बताना। ये 2019 में आपको क्वेश्चन पूछा था और 2024 के Objective में आपको ये क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। ये जो अपना बंदा है ना, E equals to minus D by D R, 2024 के Objective में पूछे हुए हैं। ओके, तो सबसे पहले क्या करते हैं, दो पॉइंट लेते हैं ए और बी। ओके, दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, डी आर है, और दोनों का पोटेंशियल वी ए पे भी है और बी पॉइंट पे we plus D भी है। इतने चीजों को मान लेते हैं। तो क्या कहते हैं, let A and B B two point separated by a distance dr have potential V and V plus dV respectively. A और B, इस पे V potential, इस पे V plus dV potential, दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, dr है। ओके, तो work done to move the test charge Q naught from A to B in electric field E। अब सोचो A पे मान लो अपने पास एक Q naught charge है, ओके, इसको हम A से B लेके आना चाह रहे हैं, कहां से, A से B। तो सबसे पहली बात है इसके ऊपर फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा, जिस डायरेक्शन में अपने पास इसके ऊपर जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, Q naught test charge positive charge होगा, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसी डायरेक्शन में इस पर फोर्स लगेगा और वो क्या होगा, क्यू नॉट इंटू ई। ये अपना क्या होगा, इसके ऊपर फोर्स लगेगा, F equals to Q naught into E होता है ना, तो फोर्स क्या लगेगा, क्यू नॉट इंटू ई। तो ए टू बी लेके जाने के लिए आपको जो वर्क करना पड़ेगा, वर्क इक्वल्स टू क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो सिंपल सा वर्क इक्वल्स टू लिख सकते हैं, work equals to force into displacement. तो फोर्स कितना, एफ, जो किसके बराबर है, क्यू नॉट ई के, और डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है, जस्ट इसके अपोजिट डायरेक्शन में, फोर्स उस साइड लग रहा है और जाना इसको किस साइड है, अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब फोर्स लग रहा है मान लो लेफ्ट में, तो जाना किसको कहाँ है, राइट में। तो उस टाइम में अपना क्या हो जाएगा, फोर्स का डायरेक्शन और क्या है, डीआर का डायरेक्शन अपोजिट है। तो ये जो वर्क का फॉर्मूला होता है एक्चुअली ये होता है वेक्टर एफ डॉट एस या डीआर, तो इसको लिखते हैं एफ एस कॉस थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे एक वेक्टर इस साइड, एक वेक्टर इस तरफ, तो दोनों के बीच का एंगल कितना, 180 डिग्री, और कॉस 180 की वैल्यू कितनी होती है, ये अपना ऐसे ही हो जाता है एफ एस, क्योंकि कॉस 180 की वैल्यू होती है, कॉस 180 की वैल्यू होती है कितना, माइनस वन, इसलिए ये क्या हो जाता है एफ एस। ओके, जब दोनों अलग अलग डायरेक्शन में होंगे इसलिए हम लोग यहाँ लिख सकते हैं Q naught into E force की वैल्यू माइनस साइन क्यों लगा, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन क्या है एक दूसरे के अपोजिट, इंटू जो डी आर था वो डी आर है। इसको हमने इक्वेशन वन मान लिया। दूसरा अपने को पता है potential difference equals to work upon charge होता है, पीछे ही पढ़े ना, पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल्स टू क्या होता है, वर्क अपॉन चार्ज। तो वर्क बराबर क्या लिख सकते हैं, चार्ज इंटू पोटेंशियल डिफरेंस, और पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों के बीच का कितना है, यदि हम VB माइनस VA करेंगे तो VB की वैल्यू कितनी, V plus dV minus V, तो क्या मिलेगा अपने को, dV। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितने का, dV का। तो Q not charge कितना है, Q not को लेके जाना, पोटेंशियल डिफरेंस कितना, dV। अब इक्वेशन वन और टू में देखा जाए तो लेफ्ट हैंड साइड क्या है अपने पास, W है, तो राइट हैंड साइड भी बराबर होगा। तो हम लेफ्ट वन एंड टू से कह सकते हैं Q naught E dot E R equals to Q naught into D V। अब यहां से Q not से Q not साफ, तो E इक्वल्स टू क्या लिखा जा सकता है, dV इस साइड आ जाएगा और माइनस साइन के साथ, तो E इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, इसको लिखते ना, और लिखते तो क्या लिखते, Minus E D R is equals to D V लिखते। अब माइनस और डी आर दोनों इस साइड आ जाएगा तो क्या बन जाएगा, minus D by D R equals to minus D by D R. छोटा सा चीज है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे, इजीली समझ में आएगा। यदि डेरिवेशन कंप्लीट कर दिए तो अच्छे से फिगर बनाएंगे, हर एक पॉइंट को क्लियर करेंगे, कहाँ से क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लिए, फॉर्मूला जो पहले से यूज करते आ रहे हैं क्यू नॉट ई वाला फोर्स के लिए वो फॉर्मूला यूज कर लिए। तो बेसिक बेसिक चीजें हैं जो चैप्टर वन से भी यहाँ पे आपको आती है, जैसे फोर्स का formula Q into E chapter one के अंदर है, ना जाने कितनी बार आपको Objective में पूछे हुए हैं फोर्स के लिए फार्मूला, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए फार्मूला, यही सिर्फ F equals to Q naught into E या क्यू इंटू ई। तो ये सब याद रहना चाहिए और जितना हो सके Question Bank पे फोकस कीजिए। चलिए तो सिक्स नंबर हो गया। सेवेंथ कह रहा है the equivalent capacitance of three equal capacitor connected in series. कैसे कनेक्टेड है? सीरीज में। तो इसकी इक्विवेलेंट कितना है? सिक्स माइक्रोफेराड। सीरीज में कनेक्टेड है तो कह सकते हैं सी इन सीरीज के लिए कितना दिया है आपको? सिक्स माइक्रोफेराड। और कितने कैपेसिटर? थ्री। थ्री कैपेसिटर यदि सीरीज में जुड़े हुए हैं और वो क्या है? थ्री इक्वल कैपेसिटर। ये क्या है ना, थ्री इक्वल मतलब कह सकते हैं C one equals to C two is equals to C three बराबर सी, क्योंकि सारे के सारे इक्वल है। यदि इनके सीरीज में जोड़ेंगे तो सीरीज का formula one by C S का क्या होता है, one by C one plus one by C two plus one by C three. तो चूंकि ये क्या है, one by C plus one by C plus one by C, ये हो गया three by C, one by C equivalent. तो सी इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, सी बाई थ्री। ओके, और अपने को दे के रखा है सी एस, मतलब सी एस या सी इक्विवेलेंट, सी एस ही लिख लेते हैं। सी एस आपको दे के रखा है, सी एस इक्वल्स टू क्या निकाल लिया हमने, सी एस इक्वल्स टू हमने निकाल लिया सी बाई थ्री। तो सी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, थ्री इंटू सी एस, और थ्री इंटू सी एस की वैल्यू कितनी है, सिक्स माइक्रोफेराड, सिक्स माइक्रोफेराड, ये हो गया एटीन माइक्रोफेराड। ठीक है, एटीन माइक्रोफेराड हो गया अपना क्या चीज, सी की वैल्यू। जो तीन कैपेसिटर थे उसमें से हर एक की वैल्यू कितनी हो गई, एटीन माइक्रोफेराड। अब क्या कह रहा है, if these capacitor are connected in parallel, यदि इनको पैरेलल जोड़ दिया जाए, find out the equivalent capacitance. Parallel के लिए अपनी कहानी क्या होती है, पैरेलल के लिए जो अपना सी पैरेलल का फॉर्मूला होता है वह होता है C one plus C two plus C three. तो यहाँ तो तीनों कितने किसके बराबर है, एटीन के, तो लिख सकते हैं eighteen plus eighteen plus eighteen, तो ये हो गया कितना, 54 और यूनिट क्या चलेगा, माइक्रो फेराड। तो सी पी या सी इक्विवेलेंट इक्वल्स टू कितना आ गया, 54 माइक्रोफेराड। तो उम्मीद करते हैं सिंपल सा जो दिया उसी को फॉलो करते गए और जो अपने से पूछ रहा उसको निकाल दिए। ये कब पूछा, 2019 में। ओके, तो सीरीज पैरेलल वाले को प्रैक्टिस कीजिए। तो 54 माइक्रोफेराड। नेक्स्ट की बात करते हैं, क्या रहा है, the side of an equilateral triangle is 20 centimetre. एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हमने बना रखा है पहले से ही, वो कितना सेंटीमीटर का साइड है, 20 सेंटीमीटर। इक्विलेटरल है मतलब सारे साइड क्या है, सेम है। ये भी 20 सेंटीमीटर, ये भी 20 सेंटीमीटर, ये भी क्या होगा, 20 centimetre. Okay, two equal point charges 3 nanocoulomb are placed at its two corner. मतलब मान लो एक कॉर्नर ये अपना ए है, ये कॉर्नर बी है और ये कॉर्नर क्या है, सी है। तो 3 नैनोकुलम, तो मान लिया प्लस 3 नैनोकुलम यहाँ भी पड़ा हुआ है, प्लस 3 नैनोकुलम यहाँ भी पड़ा हुआ है, ठीक है। Okay, placed at two corner, what will be the amount of work done in bringing a plus 1 nanocoulomb test charge from infinite to third corner of the triangle? मान लो इनफाइनाइट पे कौन अपना है, प्लस 1 नैनोकुलम का चार्ज है, इसको हम यहाँ पे थर्ड कॉर्नर पे लेके आते हैं, कहाँ से, इनफाइनाइट से। तो वर्क डन कितना करना पड़ेगा, तो इस केस में ठीक है, ये तीन चार्ज आते अलग अलग रहते तो हम लोग तीन पेयर बनाते। यहाँ पे क्या है, सिर्फ यही आ रहा है, ये दोनों तो पहले से है, तो इसके कारण जो पोटेंशियल होगा और इसके कारण जो पोटेंशियल होगा वही निकाल देना है और कुछ नहीं करना है। तो चलिए कार्यक्रम को करते हैं। तो सिंपल सा, तो, तो क्या पूछा, what with the amount of work done. तो अमाउंट ऑफ वर्क डन, तो सिंपल सा वर्क डन या इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, W इक्वल्स टू पहले वाले चार्ज के कारण W one plus W two, या पोटेंशियल के टर्म में लिखे तो सबसे पहले इस दोनों का पेयर हम लोग लेंगे। जब इस च-, ये चार्ज यहाँ है और ये आएगा तो कितना एनर्जी गेन करेगा, कितना वर्क आपको करना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा अपना one by four pi epsilon naught into, इसको हमने मान लिया, मान लो क्यू वन, इसको हमने मान लिया क्यू टू और इसको हमने मान लिया क्यू थ्री। तो ये अपना हो जाएगा Q one Q three divided by दोनों के बीच का डिस्टेंस, मतलब कह सकते हैं ये अपना आर वन, इसको are to और इसको चलो हम मान लेते हैं आर थ्री। सिर्फ लिखने का है, तीनों तो वैल्यू सेम ही है ना। तो R one plus one by four pi epsilon naught into दूसरे वाले चार्ज का Q two Q three divided by उन दोनों के बीच का डिस्टेंस आर थ्री।
इतना आप सॉल्व कर लेंगे, हो जाएगा कहानी। तो चलिए आर वन आर थ्री का वैल्यू तो पता ही है, जो नहीं पता उसको अंदर रखते हैं, बाकी सबको बाहर। तो one by four pi epsilon naught into दोनों में क्यू थ्री कॉमन है, तो Q three divided by simple सा R one equals to R two plus R three है, तो सिंपल सा हम लोग ये किसके, आपको पता है पहले से देख रहे हैं R one equals to R two equals to R three बराबर आर, इसलिए हम लोग यहाँ लिख लेते हैं आर, अंदर क्या बचेगा क्यू वन और यहाँ बचेगा क्यू टू, ठीक है। One by four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into ten to the power nine, Q three की वैल्यू कितनी है वन नैनो कूलम, यही है ना, तो one into ten to the power minus nine coulomb, okay, divided by R की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो इसको लिखते हैं ट्वेंटी इंटू टेन पे पावर माइनस टू, तो डेसी सेंटी माइनस टू। इसकी बात करें तो यहाँ कितना हो जाए Q one plus Q two, Q one plus Q two three plus three, तो इसको हम लोग एक लाइन में लिखते हैं सिक्स नैनो कूलम, क्या लिख लेते हैं इसको into Q one plus Q two कितना, Q one plus Q two three plus three, तो सिक्स, नैनो कूलम का मतलब टेन पे पावर माइनस नाइन, ओके। चलिए अब बात करते हैं कौन किससे कटेगा। इसको यदि काटा जाए तो इसको टेन लिख लेते हैं और इसको क्या लिख लेते हैं थ्री। अब हो गया अपना कहानी खत्म। तो ये हो गया nine into three into ten पे पावर नाइन से टेन पे पावर माइनस नाइन कट गया, और ये टेन है ये माइनस टू है तो ये टेन पे पावर माइनस वन, ये ऊपर जाएगा टेन पे पावर प्लस वन, तो टेन पे पावर माइनस वन और प्लस वन, ये हो जाएगा एटीन इंटू टेन पे पावर माइनस एट। ओके, कुछ छूटा तो नहीं ना, माइनस एट जूल, ठीक है। ये क्या हुआ एटीन इंटू टेन पे पावर माइनस एट जूल। ओ ओ ओ ओ ओ गलती कुछ तो हो गया ना, नाइन इंटू थ्री अट्ठारह थोड़ी ना होता है, ट्वेंटी सेवन होता है ना, ट्वेंटी सेवन इंटू टेन पे power minus eight joule, nine into three कितना ट्वेंटी सेवन इंटू टेन पे पावर माइनस एट जूल। तो सॉरी मतलब मल्टीप्लाई में मिस्टेक, तो सिंपल सा थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो nine into three twenty seven, ये थ्री इंटू सही से नहीं लग रहा है, नाइन इंटू 27 इंटू टेन पे पावर माइनस एट जूल इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आया। एट नंबर क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, ये कब पूछा था, 2018 में। नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या कह रहा है, evaluate the capacitance of a parallel plate capacitor. मतलब आपको क्या निकालने कर रहा है, Capacitance, मतलब C। Okay, C equals to क्या होता है, epsilon naught A upon D. Okay, having parallel plate of area, area आपको देके रखा है कितना, सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर, मतलब सिक्स इंटू टेन पे पावर डेसी सेंटी, मतलब माइनस फोर मीटर स्क्वायर, ये आपको दे के रखा है। Okay, at a separation of two M M, और दोनों के बीच का सेपरेशन कह रहा है two M M. Okay, consider air between the plates as a dielectric medium. If a if the capacitor is connected to 200 volt, 200 volt से यदि कैपेसिटर कनेक्टेड है, volt power supply, what will be the charge on each plate? तो कह रहा है भैया आप बताइए चार्ज क्या होगा। एक तो ये पूछा जा रहा है Capacitance, फर्स्ट टर्म में पूछा है Capacitance, और दूसरा आपको पूछ रहा है चार्ज ऑन ईच प्लेट। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अंदर दो चीज पूछे गए हैं, पहला Capacitance और दूसरा चार्ज, चार्ज पूछा जा रहा है। ठीक है, तो चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। चलिए, तो Capacitance का फॉर्मूला क्या होता है, C equals to epsilon naught into A divided by D. Epsilon naught की वैल्यू से अच्छा है, इसको कैसे याद रखेंगे, हम्म, पहले पहले इसको ऐसे कुछ रख सकते हैं, four pi into epsilon naught A divided by four pi into D. तो one by four pi epsilon naught की वैल्यू कितनी हो, nine into ten to power nine. तो इसको यदि आप सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, हम्म, हम्म, हम्म। ये मिल जाएगा आपका nine into ten to the power nine. Okay, और ये हो गया आपका into four pi into D की वैल्यू कितनी दी गई है, टू एम एम। तो इसको हम लिख सकते हैं deci centi milli, two into ten पे power minus three metre. Okay, deci centi milli, हाँ, तो two into ten to the power minus three, और यहाँ बच गया फोर पाई एप्सिलॉन, कहानी खत्म। एरिया, एरिया की वैल्यू दिया है सिक्स इंटू टेन पे पावर माइनस फोर। ओके, चलिए ओके, तो अब इसकी कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। तीन से काटेंगे और ये, ये टू से टू साफ, तो यहाँ से क्या अपने को मिला, टेन पे पावर माइनस फोर, ये ऊपर जाएगा तो माइनस नाइन और ये ऊपर जाएगा तो plus three divided by twelve pi. ये हो गया टेन पे पावर कितना कह सकते हैं, टेन पे पावर थर्टीन में से थ्री गया तो minus ten divided by twelve pi. ठीक है, अब इसको सॉल्व किया जाए तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, तो इसको सॉल्व करने के बाद क्या आएगा, कैलकुलेटर को हम देखते हैं, ये हो गया अपना टेन पे power minus ten divided by twelve pi, ये आ जाता है अपना two point six five into ten to the power minus twelve, capacitance है तो farad. Okay, next second part में इसमें क्या रहा है कि इसका क्या निकाल, चार्ज निकालना है। हम लोग क्या जानते हैं, Electric Potential देख के रखा हुआ है तो C equals to Q upon V जानते हैं ना, C equals to Q by V, तो Q equals to क्या हो जाएगा, C into V, मतलब लिख सकते हैं two point six five into ten पे पावर माइनस ट्वेल्व इंटू we का मतलब टू हंड्रेड, ये अपना हो जाएगा कितना, कह सकते हैं zero three point five point three zero into ten पे पावर, ये माइनस ट्वेल्व था, दो लड्डू है तो मतलब माइनस टू खत्म हो जाएगा तो सिंपल हो जाएगा माइनस टेन कूलम। तो ये हो गया आपका चार्ज बराबर Q equals to इतना। एक आंसर ये, और पहला answer capacitance equals to C equals to ये अपना एक आंसर ये हो गया, एक आंसर ये हो गया। उम्मीद करते हैं समझ में आया, इजी था क्वेश्चन अपना, सिंपल सा आपको सब कुछ दिए हुए है, उसके अकॉर्डिंग टू आपको निकाल के दिखा देना है। तो फॉर्मूला याद रहेगा तो आराम से बनेगा। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं 2005.31, ठीक ही है, ten power minus ten coulomb. Ninth के बाद आ जाते हैं अपन टेंथ के ऊपर। क्या कह रहा है, potential due to system of charge is V equals to 3 plus two x in S I system, what will be the value of electric field at x equals to 2 metre. Already इससे पहले क्वेश्चन किए थे इलेक्ट्रिक फील्ड और Electrostatic Potential में रिलेशन का। चूंकि ये x का फंक्शन है तो electric field is equals to होता है minus D V by D x. तो माइनस का माइनस और डिफ्रेंसिएशन यूज करेंगे x plus sorry two three plus two x, three plus two x d x. इसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, 3 का कांस्टेंट, इसका 2, तो माइनस टू इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होता है, वोल्ट पर मीटर। ये तो आसान था, तो माइनस टू वोल्ट पर मीटर आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 10 जो 2017 ने पूछा। तो डिफ्रेंसिएशन इंपॉर्टेंट होता है, ध्यान रखिए, क्योंकि आपको एसी में भी डिफ्रेंसिएशन मिलेगा, ठीक है, फ्लक्स के केस में भी डिफ्रेंसिएशन मिलता है। तो चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्या है, find the resultant capacity for parallel connection of three condenser. Three condenser के लिए पैरेलल कनेक्शन के लिए आपको क्या कह रहा है, रिजल्टेंट कैपेसिटी, मतलब रिजल्टेंट Capacitance इक्विवेलेंट Capacitance के लिए पूछा जा रहा है। यह तीन पैरेलल कैपेसिटर को पैरेलली जोड़ोगे तो क्या होने वाला है, यहां से चार्ज क्यू जाएगा, इस पॉइंट से और इस पॉइंट से तीनों कैपेसिटर जुड़े हुए हैं, इसका मतलब है कि इन दोनों के बीच का पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा, जो इसका पोटेंशियल होगा जहां से करंट आ रहा है। लेकिन यहां से क्यू चार्ज जाएगा तो इस साइड मान लीजिए Q1 गया, चार्ज का डिवीजन होगा और यहां से Q3 गया, Q1 Q2 Q3। तो चार्ज डिवाइड होता है जबकि पोटेंशियल सेम रहता है, चाहे आप रेसिस्टेंस के केस में चले जाओ चाहे आप कैपेसिटर के केस में चले जाओ। यदि सीरीज रहेगा तो वहां पे करंट सेम रहेगा, चार्ज के टर्म में बोलते तो चार्ज सेम रहता, वही पैरेलल रहेगा तो वहां पे आपका पोटेंशियल सेम रहेगा और चार्ज डिफरेंट रहेगा, ठीक है। रेसिस्टेंस या करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में जाएंगे तो वहां पे ध्यान देंगे कि जब सीरीज में रहता है अपना, चलिए पहले कैपेसिटर की बात फिर से करते हैं। Capacitance के अंदर, कैपेसिटर के अंदर यदि रेसिस्टेंस सॉरी कैपेसिटर सीरीज में होता है तो चार्ज सेम रहेगा, पोटेंशियल अलग होगा, और वही पैरेलल में कैपेसिटर रहेगा तो चार्ज डिफरेंट रहेगा, पोटेंशियल सेम रहेगा। उस तरह रेसिस्टेंस के केस में जब जाओगे, चैप्टर नंबर थ्री के अंदर, तो वहां पे क्योंकि ये याद रखोगे क्योंकि पूछा जाता है, तो यदि रेसिस्टेंस सीरीज में है तो वहां करंट सेम रहेगा और पोटेंशियल डिफरेंट होगा, वही रेसिस्टेंस आपका पैरेलल में रहेगा तो आपका करंट डिफरेंट होगा, पोटेंशियल सेम होगा। तो ये याद रखना है क्योंकि Objective में भी पूछा जाता है। तो यहाँ चूंकि तीनों किस में है, पैरेलल में है, तो स्वाभाविक से पोटेंशियल सेम रहेगा और चार्ज क्या होगा, डिफरेंट होगा। तो चलिए, potential is same across each capacitor, सारे कैपेसिटर के लिए चाहे C1 हो, C2 हो, C3 हो, तीनों के लिए पोटेंशियल क्या रहने वाला है, सेम, क्योंकि दोनों तीनों एक सेम पॉइंट से जुड़े हुए हैं। ओके, जबकि चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो Capacitance के हिसाब से होगा, जैसा कैपेसिटर वैसा चार्ज उससे पास करेगा। ओके, तो Q1 हम लोग क्या जानते हैं, C equals to Q by V होता है, तो Q equals to क्या लिख सकते थे, C into V, potential चूंकि सेम है तो Q1 equals to C1 V, Q2 equals to C2 V और Q3 equals to C3 V लिखा जा सकता है। हम लोग जानते हैं चार्ज क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होती है, उसको सिंपल अल्जेब्रिक मेथड से ऐड कर सकते हैं। तो टोटल चार्ज की बात करते, जो अपना Q इंटर किया है वो Q1 plus Q2 plus Q3, अब वापस से यहाँ क्या निकलता, यहाँ से निकलता भी तो वो Q ही निकलता। ओके, तो यहाँ से सिंपल सा सबकी वैल्यू पुट करोगे, C1 V, C2 V, C3 V, सब में V कॉमन है, V को बाहर रखे तो C1 plus C2 plus C3 लिखा जा सकता है। ओके, अब यदि मान लेते हैं इस तीनों को हटा के एक सिंगल कैपेसिटर लगाते और उसका Capacitance क्या रखते हैं, Cp। मान लो इस तीनों को हटा के एक कैपेसिटर लगाते ऐसे, यहाँ पे अपना पोटेंशियल भी है, तो स्वाभाविक है इसका पोटेंशियल सेम होता भी। ओके, चार्ज यहाँ से क्यू जाता है, यहाँ से निकलता भी क्यू, यही होता ना, पोटेंशियल सेम है, तीनों की जगह पे इक्विवेलेंट हमने लगाया, तो उसका नाम हमने रखा, चूंकि ये पैरेलल है इसलिए इसका नाम हमने क्या रखा, सीपी। और यहाँ पे क्यू का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, Q equals to C into V होता है, इसलिए Q equals to CP into V, क्योंकि सीपी क्या है, एक कैपेसिटर हमने यूज किया है। अब इक्वेशन किससे, वन और टू से, दोनों के लेफ्ट साइड में अपना Q है तो राइट साइड वाला इक्वल होगा, तो लिख सकते हैं CP into V। यदि इसको हम लिखना चाहते तो ऐसे लिखते हैं CP V is equals to C one plus C two plus C three into V, V से भी साफ, तो क्या मिलता है CP equals to C one plus C two plus C three. तो मतलब तीनों को क्या करते हैं, पैरेलल के केस में तीनों को ऐड कर देंगे। यदि कैपेसिटर की बात हो रही है, वही सीरीज की बात होती तो वहां पे ऐड नहीं होता, वहां सीरीज वाले में ऐड होता है, ठीक है। यदि रेसिस्टेंस की बात होती तो वहां पे किसकी बात होती, यदि रेसिस्टेंस की यदि हम बात करते तो उस टाइम में जो यहाँ पैरेलल में कहानी होती है वही कहानी वहां सीरीज में होती है, फॉर्मूला जस्ट उल्टा रहता है। यहाँ जो पैरेलल में है वो वहां सीरीज में होगा, जो यहाँ सीरीज में है वो वहां पैरेलल में होता है। जैसे ये अपने कहानी किसके लिए हो गई, पैरेलल के लिए, तो आप सीरीज का भी ध्यान में रखेंगे, सीरीज का फॉर्मूला कैसे निकलता है।
तो कह सकते हैं सिंपल से ये तीनों को ऐड करना पड़ा, इसका मतलब है कि जो इक्विवेलेंट Capacitance होगा उसके इंडिविजुअल C1, C2, C3 इन सबसे बड़ा होगा वो, ठीक है। तो कह सकते हैं the effective capacitance in parallel combination is larger than the largest of all, मतलब इस तीनों में जो सबसे बड़ा होगा उससे भी बड़ा होगा वो, ठीक है। जबकि पैरेलल के केस में तो ये होता है कि जो सबसे बड़ा है, मान लो एक 1 माइक्रोफैराड, 2 माइक्रोफैराड, 3 माइक्रोफैराड, तो इसका रिजल्ट जो होगा वो 3 माइक्रोफैराड से भी बड़ा होगा, ओके। और वही यदि हम बात कर लेते किसके सीरीज, अ, सीरीज की बात करते हैं यदि कैपेसिटर में सीरीज की, तो वहां पे जो इक्विवेलेंट होता है वो होता है सबसे छोटे वाले से भी छोटा। तो वो कहानी आपको थ्योरी में पढ़नी है। तो सिंपल सा है, पोटेंशियल सेम रहेगा यदि पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है, और क्या डिफरेंट रहेगा, चार्ज डिफरेंट रहेगा। किस केस में, पैरेलल के केस में। और वही सीरीज रहता तो वहां पे क्या होता, चार्ज सेम रहता और पोटेंशियल डिफरेंट होता, अलग-अलग कैपेसिटर के लिए पोटेंशियल अलग-अलग होता, ओके। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया थोड़ा सा। नेक्स्ट क्या रहा है, what is the function of second plate in a parallel plate capacitor. Second plate का क्या काम होता है, सेकंड प्लेट का काम होता है कि इस जो चार्ज स्टोर करने की कैपेसिटी है किसकी, कैपेसिटर को, उसको इंक्रीज करना। तो कह सकते हैं second plate act as a conductor and is close to the first plate, it lowering the potential of the first plate. इसका सबसे पहला काम क्या है कि फर्स्ट प्लेट के पोटेंशियल को डिक्रीज करना, so that it can store more charge. जिसके कारण ये क्या करेगा, ज्यादा चार्ज को स्टोर कर पाएगा। And the capacitance of the capacitor is increase, जिसके कारण इसकी कैपेसिटी या Capacitance क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, keeping the size of the capacitor as same. Capacitance के साइज को बिना बढ़ाए हुए उसकी कैपेसिटी क्या कर जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। तो सेकंड प्लेट का काम क्या है कि पहले पोटेंशियल को डिक्रीज करना, जिसके कारण उसके चार्ज के स्टोर करने की कैपेसिटी इंक्रीज कर जाएगी, जिसके कारण आपको उसके कैपेसिटर के साइज को बढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कह सकते हैं it lowering the potential of first plate so that more charge can be stored on the capacitor, जिसके कारण आप ज्यादा चार्ज को स्टोर कर सकते हैं कैपेसिटर के अंदर। यदि फिगर बनाना चाहते हैं तो ये अपना फर्स्ट प्लेट है, ये अपना सेकंड प्लेट है, ठीक है। इस पे यदि प्लस क्यू चार्ज है तो इस पे क्या होता है, माइनस क्यू चार्ज। ऑलरेडी पढ़े होंगे ये टॉपिक को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, a charge on a metallic sphere of radius 9 centimetre. आपके पास एक मेटेलिक स्फीयर है जिसका रेडियस कितना दिया है, 9 सेंटीमीटर। तो मतलब रेडियस आपको दे के रखा है, चलिए 9 सेंटीमीटर, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 9 इंटू टेन पे power minus two metre. Okay, is इतना क्या चीज, चार्ज, मतलब क्यू आपको दे के रखा है 4 इंटू टेन पे पावर माइनस सिक्स कूलम। ये आपको क्या दे के रखा है, चार्ज दे के रखा है। Okay, calculate the potential energy, आपको पूछ रहा है पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा of the charge on the conductor. Potential energy का फॉर्मूला नॉर्मली हम लोग क्या जानते हैं, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है। उसको कन्वर्ट करने के तीन फॉर्मूला इससे पहले भी हम लोग बात की है। तो पोटेंशियल एनर्जी निकालना है तो सबसे पहले हाफ सी वी स्क्वायर का फॉर्मूला भी जानते हैं, दूसरा याद होगा half C, C equals to Q upon C equals to क्या होता है, क्यू बाई वी। तो यहाँ से we equals to हो जाएगा क्यू बाई सी, तो क्यू बाई सी का होल स्क्वायर। तो एक दूसरा फॉर्मूला था half Q square divided by C, ये फॉर्मूला भी निकाले थे अभी जस्ट कुछ देर पहले। तो Capacitance सी इक्वल्स टू क्या होता है, four pi epsilon naught R, किसके लिए, स्फेरिकल कंडक्टर के लिए, ओके है। तो यहां से इसको हम लोग लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, four pi one by four pi epsilon naught की वैल्यू क्या होती है, nine into ten to the power nine. तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी one by nine into ten to the power nine, और रेडियस आपको दे के रखा है नाइन इंटू टेन पे पावर माइनस टू, नाइन इंटू टेन पे पावर माइनस टू। तो ये हो जाएगा नाइन से नाइन साफ, तो ये हो जाएगा टेन पे power minus nine minus two, तो ये हो जाएगा टेन पे पावर माइनस इलेवन फैराड। ये आसान था। अब अपने को यूज फॉर्मूला करना है पोटेंशियल एनर्जी का, हाफ सी वी स्क्वायर का यूज करके half Q square by C को। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है formula, half Q square divided by C. तो one by two Q square, Q का मतलब क्या है, फोर इंटू टेन पे power minus six, four into ten पे पावर माइनस सिक्स का होल स्क्वायर, ओके, और डिवाइडेड बाई सी, सी की वैल्यू कितनी निकाली है, टेन पे पावर इलेवन डिवाइडेड बाय टेन पे पावर माइनस इलेवन। तो इसको और आगे सॉल्व करते हो क्या लिखते हो, one by two into sixteen into ten पे पावर कितना, minus twelve divided by ten पे पावर माइनस इलेवन। इसको काटते तो क्या हो जाता है, एट इंटू टेन पे power minus twelve plus eleven, क्योंकि ये ऊपर जाएगा तो प्लस, तो एट इंटू टेन पे पावर माइनस वन जूल, या इसी को लिखते जीरो पॉइंट एट जूल। क्या चीज, पोटेंशियल एनर्जी जो आपसे पूछ रहा है। आसान था, सिंपल सा जो गिवन है उसका यूज करके फॉर्मूला यूज किए, फटाक से अपन निकालिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट एट जूल। ठीक है, चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल क्या है, two condenser having capacitance C1 C2 show their parallel combination and series combination. यदि हम पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करते हैं, पैरेलल की बात करें तो पैरेलल कैसे, अभी ये ये हो गया पैरेलल, ये हमारा C1, ये अपना C2। और वही हम सीरीज की बात करें तो सीरीज की यदि बात करें तो कैसे जोड़ेंगे, ऐसा, ये अपना C1, ये अपना C2, इतने ही सब पूछा तो हो गया 14। अब बात करते हैं 15 की। Define electric field intensity in current carrying conductor and equipotential surface. तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी यदि बात की जाए तो force exerted on a unit positive charge, chapter 1 में पढ़े थे, यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे, ठीक है, the force exerted on a unit positive charge placed at a point in an electric field is called electric field intensity. मतलब एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को किसी पॉइंट पे प्लेस करते हैं तो वो जो फोर्स एक्सपीरियंस करता है वही क्या कहलाता है, उस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहलाता है। ओके, तो सिंपल सा कहते हैं यूनिट पॉजिटिव चार्ज के ऊपर, जैसे अपने पास फॉर्मूला क्या होता है, E equals to F by Q naught. यदि क्यू नॉट की वैल्यू 1 हो जाए, यूनिट कूलम चार्ज हो जाए, तो यहां से क्या लिख सकते हैं, E इक्वल्स टू एफ। तो जो फोर्स यूनिट पॉजिटिव चार्ज के ऊपर किसी पॉइंट पे एग्जर्ट होगा वही हमारा क्या कहलाएगा, सिंपल सा इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाएगा। तो सिंपल सा लिख सकते हैं ई का फॉर्मूला क्या होता है, एफ बाई क्यू नॉट, या वेक्टर फॉर्म में कहते तो क्या कहते, कुछ तो कहते, तो E equals to F upon Q naught. चूंकि चार्ज अपना क्या होता है, एक स्केलर क्वांटिटी है, फोर्स अपना वेक्टर क्वांटिटी है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी अपना क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो कह सकते हैं the field inside the charge conductor is zero. Already chapter 1 के डेरिवेशन में आप पढ़े होंगे, किसी चार्ज कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। लेकिन electric field is non zero inside a current carrying conductor, जबकि इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू किसी करंट कैरिंग कंडक्टर, मान लो ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो नहीं होती है। ओके, तो कह सकते हैं non zero inside the current carrying conductor, और उसको यदि आप निकालना चाहो तो लिख सकते हो E equals to V upon A। V क्या है, potential difference between two ends, दो जो इंड्स हैं, ये इंड्स हो गया A और ये हो गया बी इंड, इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, और L क्या हो गया, लेंथ ऑफ द कंडक्टर, और यहां से यहां तक का लेंथ जो होगा वो लेंथ क्या लाएगा। ओके, तो कह सकते हैं V potential difference across the conductor and L is length of the conductor. Next, electric field outside the current carrying conductor is zero. Electric field जो हमारा कंडक्टर है इसके आउटसाइड जीरो होगा, लेकिन जब करंट कैरिंग कंडक्टर होगा तो उसके आउटसाइड मैग्नेटिक फील्ड हो जाता है। ओके, तो आउटसाइड क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहती है, जीरो रहती है। तो इस सब चीजों को ध्यान में रखेंगे, सिंपल सा कहानी है अपनी। तो ये 2013 में पूछा था 2 मार्क्स के अंदर।
नेक्स्ट, इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है? एक ऐसा सरफेस जिसके किसी भी पॉइंट पे आप चले जाओ वहां आपको पोटेंशियल सेम मिलने वाला है। मतलब मान लो ये सब क्या है, जितने भी डॉटेड लाइन दिख रहे हैं सारे के सारे इक्विपोटेंशियल सरफेस है। तो यदि इस सरफेस की बात करें तो इस पॉइंट पे रहो या इस पॉइंट पे रहो, चाहे यहाँ रहो, कहीं भी आप रहो इस सरफेस के बाहर वाले सरफेस के ऊपर, तो ये क्या है, एक इक्विपोटेंशियल सरफेस है, ठीक है। तो कहीं भी इस सरफेस के ऊपर रहोगे आपको पोटेंशियल क्या मिलेगा, जैसा नाम है इक्वल मिलने वाला है। उस तरह इस सरफेस पे आ जाओ तो इस सरफेस पे कहीं भी चले जाओ तो इस चारों पांचों पॉइंट पे एक दो तीन चार, इस चारों के ऊपर आपको पोटेंशियल सेम मिलेगा। तो ऐसा सरफेस जिसके ऊपर कह सकते हैं पोटेंशियल सेम रहता है उसको क्या कहते हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस। तो कह सकते हैं any surface that has same electric potential at every point on it is called equipotential surface. मतलब इसे किसी पॉइंट पे चले जाओगे आपको सरफेस पे क्या मिलेगा, किसी पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे आपको पोटेंशियल क्या मिलने वाला है, सेम मिलने वाला है, एक ऐसा सरफेस। तो किसी कंडक्टर का जो सरफेस होता है वो भी इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है। और भी बहुत सारी चीजें होती है। इक्विपोटेंशियल सरफेस जो होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर परपेंडिकुलर होता है। तो ऐसी बहुत सी कहानियां रहती हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं, ये तो हो गई किसकी कहानी, electric field intensity current carrying conductor के लिए, ये हो गया इक्विपोटेंशियल सरफेस के लिए। तो एक छोटा सा फिगर बना देंगे तो और अच्छा लगेगा आपको। नेक्स्ट क्या रहा है, find equivalent capacity between A and B. A and B के बीच में इक्विवेलेंट Capacitance आपको बताना है। तो इसको तो आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना बनने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस तीनों की बात करें, ये जो तीनों है ये कैसे जुड़े हुए हैं, ये तीनों सीरीज में जुड़े हुए हैं। ओके, तो इस तीनों के जहाँ पे हम सिंगल यदि यूज करते तो कैसे लगाते हैं इसको, ये हो गया, दो हो गया और एक अपना तीसरा, ठीक है। यहाँ पे एक लगा हुआ है, यहाँ ऐसे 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 ऐसे, और ये दोनों तो हो गया, ठीक है। इसके जगह पे हम सिंगल लगाते तो इसको हम कुछ ऐसा लिखते हैं, और इसका मान लो हमने सी वन नाम रखा, बाकी जो जैसा है टू माइक्रोफैराड, ये अपना थ्री माइक्रोफैराड, ये अपना, इन लोग का भी फिलहाल काम नहीं है तो नाम ये अपना है थ्री माइक्रोफेराड और ये अपना है टू माइक्रोफेराड। तो ये C1 जो है किसका कॉम्बिनेशन है? थ्री माइक्रोफेराड, थ्री माइक्रोफेराड और थ्री माइक्रोफेराड, इस तीनों का कॉम्बिनेशन है। ये तीनों कैसे जुड़े हुए हैं? सीरीज में जुड़े हुए हैं। सीरीज का फॉर्मूला अपने को पता है, तो one by C one is equals to क्या लिखते हैं हम लोग सीरीज के लिए? One by three plus one by three plus one by three. तो one by C one is equals to हो जाता कितना? थ्री बाई थ्री। तो सी वन इक्वल्स टू लिखते तो कितना हो जाता? वन माइक्रोफेराड। अब ये अपना जो है वो सी वन क्या हो गया? इस तीनों कॉम्बिनेशन वन माइक्रोफेराड, ठीक है। अब इस ये और ये जो टू माइक्रोफेराड है वन माइक्रोफेराड है वो कैसे जुड़ा हुआ है? पैरेलल जुड़ा हुआ है। तो यदि हम इन दोनों का कॉम्बिनेशन लेते तो कुछ ऐसा बनाते, और ये होगी कहानी। ये दोनों पैरेलल तो दिख ही रहा है, तो इस दोनों को हटा के हम एक बहादुर को लगाते, किसको किसको हटा के? इन दोनों को, ठीक है। और ये हमारा दोनों को हटा के लगाते तो इसको मान लो हमने मान लिया सी टू। तो सी टू चूंकि ये दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन में है तो सी टू इक्वल्स टू क्या होता? सी टू इक्वल्स टू हो जाता टू प्लस वन, मतलब सी टू इक्वल्स टू हो जाता थ्री माइक्रोफेराड, ठीक है। तो अपना ये कॉम्बिनेशन नया वाला बन गया। ओके, अब चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अब देखो ये, ये और ये, ये तीनों कैसे जुड़े हुए हैं? ये आपका थ्री वाला है, ये भी अपना थ्री वाला है, ये टू है, ओके, और ये भी थ्री है, ये भी थ्री है। तो ये थ्री, सी टू भी थ्री और ये भी थ्री, सी टू कितना है? सब माइक्रोफेराड में है, थ्री थ्री थ्री। तो सिंपल सा इस तीनों को हटा के एक बंदा बनाते हैं हम, और यहाँ एक है, और इस तीनों को हटा के, किस तीनों को हटा के? इस तीनों को, तो एक बहादुर लगाते, और ये कितना हो जाता, इसका मालूम नाम रख दिया हमने सी थ्री। तो चूंकि ये तीनों कैसे जुड़े हुए हैं, तीनों सीरीज में जुड़े हुए हैं, तो वापस से फंडा लगता one by C three is equals to one by three plus one by three plus one by three. तो सी थ्री इक्वल्स टू निकालते तो कितना आ जाता, वन माइक्रो फेराड। तो सी थ्री की वैल्यू क्या आ जाती है, वन माइक्रो फेराड। ओके, ऑलरेडी पता है पहले से अपने को इसका कितना है टू, माइक्रोफेराड, और ये कितना है थ्री माइक्रोफेराड, और ये अपना कितना है थ्री माइक्रोफेराड। अब गौर फरमाएंगे, अब ये जो दोनों है, ये दोनों, ये वाला और ये वाला, ये दोनों कैसे जुड़े हुए हैं, ये दोनों पैरेलल में जुड़े हुए हैं। तो इस दोनों की आप इक्विवेलेंट बनाते तो क्या होता, ऐसा, और इसका नाम हम रख लेते हैं सी फोर। ये अपना क्या है, थ्री माइक्रोफेराड, और ये अपना क्या है थ्री माइक्रोफेराड। तो सी फोर, सी फोर के लिए क्या चीज, सी फोर क्या है, सी थ्री और टू माइक्रोफेराड का पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो पैरेलल के लिए अपना फॉर्मूला क्या होता है, तो सी फोर इक्वल्स टू क्या लिखते हैं, टू प्लस वन मतलब थ्री माइक्रोफेराड। ये क्या हो जाता है सी फोर। अब देखो थ्री वाला सी फोर और थ्री ये तीनों कैसे हैं जुड़े, सीरीज में जुड़े हुए। तो सीरीज के लिए कहानी क्या हो जाती है, तो ये तीनों को हटा के एक सिंगल बनाते हैं और इसको हम लोग लिखते हैं सी इक्विवेलेंट। तो ये अपना क्या हो जाता, तीनों जुड़े हुए हैं अपना कैसे, सीरीज में जुड़े हुए हैं। तो सीरीज का फॉर्मूला होता है one by C equivalent equals to क्या हो जाता है three plus three plus three, तो one by three plus one by three plus one by three. तो सी इक्विवेलेंट इक्वल्स टू क्या हो जाता अपना वन माइक्रोफेराड। उम्मीद करते हैं कि समझ में थोड़ा सा आया होगा सीरीज और पैरेलल, इसका आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आसानी से बनने वाला है। ठीक है, तो चलिए कार्यक्रम को, इसका आंसर क्या होगा वन माइक्रोफेराड। चलिए नेक्स्ट क्या रहा है, find equivalent capacitance between A and B. मतलब आपको ये वाला पॉइंट ए है, ये वाला पॉइंट बी है, इन दोनों के बीच में आपसे पूछा जा रहा है इक्विवेलेंट Capacitance. तो चलिए इसको थोड़ा सा अरेंज करते हैं। अरेंज करने से क्या होएगा, जो भी होएगा देखते हैं। ये पॉइंट अपना ए, ए से सबसे पहले ऊपर वाले को लेके चलते हैं, तो एक कैपेसिटर, दूसरा कैपेसिटर और बीच वाले को लेके चलते हैं, एक दो। ये दोनों जाके किससे मिले हैं, ये दोनों जाके मिले हैं पॉइंट सी से। ओके, और उसके बाद सी से एक बंदा निकला है कैपेसिटर, वो जाके मिला है पॉइंट बी से। ठीक है, और एक बंदा ए से डायरेक्ट बी को गया है, मतलब यहां से ऐसे डायरेक्ट एक लेके गए और वो जाके किससे मिल गया, चलो इसको थोड़ा सा ये जाके ऐसे मिला है, ये दोनों जाके मिल गया है किससे, पॉइंट बी से। इतना ही सा चीज है। अब देखो ये पूरा अरेंज हो गया, अब इजीली ये बनेगा। अब इसको बनाने में क्या दिक्कत है, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब सबसे पहले सारे के सारे की भी सी है, तो ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, तो इसको यदि हम सॉल्व करते तो क्या लिखते, यहां से ए से निकला बंदा, और चूंकि दोनों कैसे हैं सीरीज में, सीरीज का फॉर्मूला क्या होता है, सीरीज का फॉर्मूला होता है one by C one plus one by C two. तो यहाँ से हम लोग लिखते हैं one by C plus one by C, तो सी इक्विवेलेंट इक्वल्स टू हो जाता है सी अपॉन टू। तो इस दोनों की जगह पे एक हम रखें तो ये हो जाता सी बाई टू, और एक दूसरा बंदा जो अपना है वो क्या हो जाता, ये भी हो जाता सी बाई टू। दोनों जाके किससे मिले हैं, पॉइंट सी से, और जो अपना आगे जो चल रहा था वो तो जैसा है ये पॉइंट बी। अब ये दोनों कैसे जुड़े हुए हैं, पैरेलल में, ठीक है, तो दोनों पैरेलल में जुड़ते हैं, पैरेलल को क्या सिंपल सा जोड़ते हैं C one plus C two. तो इसको यदि हम और सॉल्व करते तो इस दोनों की जगह पे हम उसको हटा के क्या लिखते, इस दोनों को यदि हमको हटा के लिखना होता तो हम इसको लिखते कैसे, दोनों को कॉम्बिनेशन को हटाते तो क्या बोलते, दोनों को जो है C by two, C by two मतलब सी, ये हो गया सी, और ये एक और बंदा है यहाँ तक का कितना, इन दोनों के बीच का ए सी और सी के बीच का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, Capacitance सी, और ये भी अपना क्या है सी, और नीचे से अपना एक जो जा रहा था वो है ये सी, ये भी सी और ये अपना भी सी है। अब इस दोनों कैसे दोनों जुड़े हुए हैं, सीरीज में जुड़े हुए हैं, तो इक्विवेलेंट क्या होगा, one by C plus one by C, मतलब इस दोनों को हटा के यूज करते तो सी बाई टू, तो इसको यदि हम और यूज करते तो क्या लिखते, और नीचे अपना ये हो जाता सी बाई टू, ये अपना हो जाता सी। अब सी बाई टू और सी कैसे जुड़े हुए हैं, पैरेलल जुड़े हुए हैं, तो पैरेलल के लिए क्या होता है C one plus C two, तो सिंपल सा यहाँ लिखते हैं C equivalent is equals to C by two plus C, तो मतलब थ्री सी बाई टू, ये अपना इसका आंसर आ जाता। तो आंसर क्या हो जाता है थ्री सी अपॉन टू। फिर से थोड़ा समझते हैं, सबसे पहले उसको एक ऐसे में डिजाइन से बनाओ जिससे वो समझ में आए कौन सीरीज कौन पैरेलल में। तो यहाँ से क्या देखा, ये दोनों सीरीज में थे तो इसका निकालिए सी बाई टू, ये दोनों भी सीरीज में थे, सबका कितना Capacitance देके रखा, सबका सी दे के रखा है, तो सीरीज में थे, इसका भी हो गया सी बाई टू, बाकी सब जैसा था वैसा ही। अब जो ही सी बाई टू ये हुआ, ये सी बाई टू, तो ये दोनों अब कैसे दिखने लगे पैरेलल में, तो पैरेलल में C by two plus C by two, तो मतलब इस दोनों को जो हटा के एक रखते तो ये हो जाता सी, और ये वाला सी जो यहाँ है और नीचे वाला जो है वो यहाँ रखा हुआ है। अब ये दोनों कैसे दिख रहे हैं, ये दोनों अपने सीरीज में दिख रहे हैं, तो सीरीज में क्या होता है सी बाई टू बन जाता, one by C plus one by, ये हो गया सी बाई टू, और ये तो सी का सी ही था। अब दोनों कैसे दिख रहे हैं पैरेलल में, तो पैरेलल का फॉर्मूला लगा दिए C one plus C two का फंडा, तो C by two plus C मतलब थ्री सी अपॉन टू। तो प्रैक्टिस कीजिए इस पे, जितना कीजिएगा उतना अच्छे से बनेगा। अब बात करते हैं last, why is the belt of Van de Graaff generator made of insulating material. Insulating material का ये जो अपना बेल्ट दिख रहा है, ये जो बेल्ट है ना वैन डी ग्राफ जनरेटर का, ये इंसुलेटिंग मटेरियल का बनाया जाता है। इसलिए बनाया जाता है कि जब इस कॉम्ब से, ये जो दिख रहा है, इससे जब चार्ज दिया जाता है इस पे, यदि इंसुलेटिंग मटेरियल का नहीं होगा तो क्या होगा, बेल्ट पे चारों साइड चार्ज क्या होगा, फैल जाएगा, कंडक्टर तो स्वाभाविक है फैल जाएगा, तो जिसके कारण क्या होगा, आपको अपने काम करने में प्रॉब्लम होने वाला है। कह सकते हैं सिंपल सा, due to insulating material charge taken by the belt do not spread on the belt. अब इंसुलेटिंग है तो स्प्रेड तो करेगा नहीं, बट दे आर स्टोर्ड, ये क्या होता है, स्टोर्ड हो जाते हैं। Charge are send by the belt to the pointer conductor, जिसके कारण ये स्टोर हो जाते हैं, और ये क्या होते हैं, ये जो कंडक्टर है इसको आप चार्ज इससे मिल जाता है। If the belt is made of conductive material, यदि बेल्ट रहता कंडक्टिव मटेरियल का, इंसुलेटर नहीं रहता तो क्या होता, it spread over the entire belt and the functioning system does not run smoothly. जिसके कारण क्या होता है, ये चार्ज जो रहते हैं वो चारों मतलब पूरे बेल्ट पे फैल जाते हैं, और फैल जाने के बाद इसका फंक्शन सही तरीके से नहीं हो पाता, क्योंकि इसको यहाँ से हम चार्ज देते हैं तो यहाँ से हमको चार्ज कलेक्ट करना होता है, तब ना ये आउटर जो सरफेस कंडक्टर दिख रहा है उस पर चार्ज स्टोर करोगे, तो इसलिए हम इंसुलेटर का बनाते हैं क्योंकि चार्ज स्प्रेड नहीं करे और अब उसका फंक्शन अच्छे से चलता रहे। ओके, ये हो गया 80 नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट, तो इतने ही क्वेश्चन थे आपके अभी तक 2009 से लेके 2024 तक के पूछे हुए। तो इंफॉर्मेटिव लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा, और जितना हो सके क्वेश्चन बैंक के राउंड पढ़िए कि आपको एग्जाम के टाइम में कोई दिक्कत नहीं हो। ये कंफर्म में क्वेश्चन बैंक अच्छे से यदि आप समझ के पढ़ के उसके राउंड जाते हैं तो आप आराम से ला सकते हैं जो चाहते हैं। ओके, तो मिलते हैं अगली कहानी में। Thank you.